आज हम मूल कॉन्सेप्ट वाले अध्याय का फोर्थ पार्ट स्टार्ट करते हैं और यह इस अध्याय का लास्ट पार्ट है क्योंकि इस पार्ट में यह chapter पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो इसे हमें ठोसों में अपूर्णताएँ से स्टार्ट करना है। तो आइए देखते हैं ठोसों में अपूर्णताएँ क्या हैं। यद्यपि क्रिस्टलीय ठोसों के अवयवी कणों की व्यवस्था में लघु परास के साथ साथ दीर्घ परास क्रम भी होता है। मतलब जो क्रिस्टलीय ठोस के जो अवयवी कण की जो व्यवस्था होती है उसमें लघु परास के साथ साथ दीर्घ परास क्रम भी होता है, फिर भी क्रिस्टल परिपूर्ण नहीं होते। सम साधारणतः ठोस अत्यधिक संख्या में लघु क्रिस्टलों का पुंज होता है। मतलब साधारणतः ठोस अत्यधिक संख्या में लघु क्रिस्टलों का पुंज होता है। इन लघु क्रिस्टलों में दोष होते हैं। यह तब होता है जब क्रिस्टलीकरण की प्रक्रिया तीव्र तीव्र अथवा साधारण गति से होती है। जब क्रिस्टलीकरण की प्रक्रिया अत्यधिक मंद गति से होती है तो एकल क्रिस्टल बनता है। तो इसे याद रखें कि जब जो क्रिस्टलीकरण की जो प्रक्रिया है जब अत्यधिक मतलब अत्यंत मंद गति से होती है तो एक क्रिस्टल बनता है। ये क्रिस्टल भी दोष मुक्त दोष मुक्त दोष मुक्त नहीं होते। मतलब ये जो एकल क्रिस्टल होते हैं ये क्रिस्टल भी दोष मुक्त नहीं होते हैं। ये दोष मूलतः अवयवी कणों की व्यवस्था में अनियमितताएं हैं। व्यापक रूप से ये दोष दोष दो प्रकार के होते हैं, यानी बिंदु दोष और रेखीय दोष। एक क्रिस्टलीय पदार्थ में एक बिंदु अथवा एक परमाणु के चारों ओर की आदर्श व्यवस्था में अनियमितताएं तथा विचलन बिंदु दोष होते हैं। तो इसे याद रखें कि एक क्रिस्टलीय पदार्थ में एक बिंदु अथवा एक परमाणु के चारों ओर की किसी आदर्श व्यवस्था में अनियमितताएं तथा विचलन बिंदु दोष कहलाता है। जबकि जालक जबकि जालक बिंदुओं की पूर्ण पंक्तियों की आदर्श व्यवस्था में अनियमितताएं अथवा विचलन रेखीय दोष कहलाता है। इन अनियमितताओं को क्रिस्टली क्रिस्टल दोष कहते हैं। हम अपना विवेचन केवल बिंदु दोष तक ही सीमित रखेंगे। अब हम बिंदु दोषों के प्रकार देखेंगे। बिंदु दोषों के प्रकार, बिंदु दोषों को तीन प्रकारों में वर्गीकृत किया जा किया जा सकता है। मतलब जो बिंदु दोष होते हैं उनको तीन प्रकारों में बांटा गया है। स्टाइकियोमेट्री दोष, अशुद्धता दोष और और दिया गया है नॉन स्टाइकियोमेट्री दोष। तो पहला जो है वो स्टाइकियोमेट्री मेट्री दोष है। तो ये देखते हैं फर्स्ट, ये बे बेबिंदु दोष हैं जो ठोस में स्टाइकियोमेट्री को विक्षुब्ध नहीं करते। इन्हें आंतर अथवा ऊष्मा शोषे ऊष्मा गतिकी दोष भी कहा जाता है। तो इसे याद रखें कि जो स्टाइकियोमेट्री दोष होता है इसको ऊष्मागतिकी दोष भी कहा जाता है। आधारभूत रूप से यह दो प्रकार के होते हैं, एक तो रिक्तिका और दूसरा अंतरकाशी दोष। तो ये जो ये जो स्टोइकियोमेट्री दोष या जिसे हम ऊष्मागतिकी दोष भी कहते हैं, यह दो प्रकार का होता है, रिक्तिका दोष और अंतरकाशी दोष। तो पहले हम रिक्तिका दोष देखेंगे। जब कुछ जालक रिक्त स्थान हो, मतलब जब कुछ जालक स्थल रिक्त स्थान हो, तब कहा जा सकता है कि क्रिस्टल में रिक्तिका दोष है। यह पदार्थ के घनत्व को कम कर देता है। पदार्थ को गर्म करने पर भी इस प्रकार का दोष उत्पन्न हो सकता है। मतलब यदि पदार्थ को हम गर्म करें तो इस प्रकार का दोष उत्पन्न हो सकता है रिक्तिका। अब हम अंतरकाशी दोष देखेंगे। जब कुछ अवयवी कण अंतरकाशी स्थल पर पाए जाते हैं तब कहा जाता है कि क्रिस्टल में अंतरकाशी दोष है। यह दोष पदार्थ के घनत्व को बढ़ाता है। आ, मतलब जो अंतरकाशी दोष है यह पदार्थ के घनत्व को बढ़ाता है। लेकिन लेकिन जो रिक्तिका दोष था यह पदार्थ के घनत्व को कम करता था। तो इसे याद रखें। मतलब यह मतलब जो अंतरकाशी दोष है यह दोष पदार्थ के घनत्व को बढ़ाता है। ऊपर समझाए गए रिक्तिका और अंतरकाशी दोष अन्य आयनिक ठोसों में दिखाई पड़ती हैं। तो इसे भी याद रखें कि जो रिक्तिका और जो अंतरकाशी दोष होते हैं ये अनायनिक ठोसों में दिखाई पड़ती हैं। आयनिक ठोसों में सदैव विद्युत उदासीनता बनी रहती है। जो आयनिक ठोस होते हैं उनमें सदैव विद्युत उदासीनता बनी रहती है। यह इन दोनों को मतलब यह इन दोषों को इन दोषों को सरल रिक्तिका अथवा अंतरकाशी दोषों की बजाय फ्रेंकल और शॉटकी दोष की तरह दिखाई दिख, दोषों की तरह दिखाते हैं। ये इनके डायग्राम दिए गए हैं। ये जो फर्स्ट यहाँ जो डायग्राम दिया गया है यह रिक्तिका दोष है और ये सेकंड जो डायग्राम है यह अंतरकाशी दोष है। अब हम पढ़ेंगे नेक्स्ट फ्रेंकल दोष। फ्रेंकल दोष क्या होता है? यह दोष आयनिक ठोसों द्वारा दिखाया जाता है। तो इसे याद रखें कि जो फ्रेंकल दोष होगा ये आयनिक ठोसों द्वारा दिखाया जाएगा, लेकिन इसके आगे जो हमने रिक्तिका और अंतरकाशी दोष पढ़ा है ये अनायनिक ठोसों में दिखाई पड़ता है, लेकिन जो फ्रेंकल दोष है ये आयनिक ठोसों में दिखाया जाता है। लघुतर आयन साधारणतः धनायन अपने वास्तविक स्थान से विस्थापित होकर अंतरकाश स्थान में चला जाता है। यह वास्तविक स्थान पर रिक्तिका दोष और नए स्थान पर अंतरकाशी दोष उत्पन्न करता है। फ्रेंकल दोष को विस्थापन दोष भी कहते हैं। तो इसे याद रखें, जो फ्रेंकल दोष होता है इसको हम विस्थापन दोष भी कहते हैं। यह ठोस के घनत्व को परिवर्तित नहीं करता। मतलब जो फ्रेंकल दोष या जिसे हम कहते कहते हैं विस्थापन दोष भी कहते हैं, तो यह ठोस के घनत्व को परिवर्तित नहीं करता है। फ्रेंकल दोष उन आयनिक पदार्थ द्वारा दिखाया जाता है जिनमें आयनों के आकार में अधिक अंतर होता है। उदाहरण के लिए जैसे जिंक सल्फाइड, सिल्वर क्लोराइड और सिल्वर ब्रोमाइड और ये दिया है सिल्वर सिल्वर आयोडाइड। और यह दोष जिंक और मतलब जो सिल्वर है, आयन के लघु आकार के कारण होता है, मतलब इनका आकार लघु होता है, इसी कारण इनमें ये दोष पाया जाता है। तो ये इनके उदाहरण याद रखें, ये जो Z N S, A G C L, A G B R और ए जी आई, तो इनमें फ्रैंकल दोष होता है, तो इनको याद रखें। अब हम शॉटकी दोष देखेंगे। ये देखो, ये डायग्राम भी दिया गया है फ्रैंकल दोष का। ये आयनिक मतलब इसमें आयन है तो ये आयनिक है। अब हम शॉटकी दोष देखेंगे। यह आधारभूत रूप से आयनिक ठोसों का रिक्त, रिक्तिका दोष है। तो इसे ये, ये इसकी ये डेफिनेशन जरूर याद रखें कि यह आधारभूत रूप से आयनिक ठोसों का रिक्तिका दोष है, मतलब इसमें भी आयनिक ठोसों में होता है लेकिन ये रिक्तिका दोष है। विद्युत उदासीनता को बनाए रखने के लिए लुप्त होने वाले धनायनों और ऋणायनों की संख्या बराबर होती है, मतलब इसमें जो धनायनों तथा जो ऋणायनों की जो संख्या होती है वो बराबर होती है। इसका डायग्राम इधर इधर दिया गया है, तो इसमें देख सकते हैं कि इसमें धनायनों तथा ऋणायनों की जो संख्या होती है वो बराबर होती है। यह रिक्तिका दोष की भांति शॉटकी दोष भी पदार्थ के घनत्व को घटाता है, मतलब ये जो शॉटकी दोष होता है यह रिक्त, सरल रिक्तिका दोष की भांति शॉटकी दोष जो होता है वह पदार्थ घनत्व को घटाता है। आयनिक ठोसों में ऐसे दोषों की संख्या निश्चित निश्चित रूप से मतलब आयनिक ठोसों में ऐसे दोषों की संख्या निश्चित रूप से महत्वपूर्ण है। उदाहरण के लिए NaCl में कमरे के ताप पर लगभग दस की घात सिक्स शॉटकी युगल प्रति सेंटीमीटर क्यूब होते हैं। एक सेंटीमीटर क्यूब में करीब दस की घाते बाईस आयन होते हैं। इस प्रकार प्रति दस की घाते सोलह आयनों में एक शॉटकी दोष होता है। शॉटकी दोष उन आयनिक पदार्थों द्वारा दिखाया जाता है जिनमें धनायन तथा ऋणायन लगभग समान आकार के होते हैं। तो इसे भी याद रखें कि जो शॉटकी दोष है यह उन आयनिक पदार्थों द्वारा दिखाया जाता है जिनमें धनायन तथा ऋणायन समान आकार के होते हैं। उदाहरण के लिए जैसे कि NaCl हो गया, KCl हो गया, C, C S C L हो गया, A G B R हो गया। इसमें जो ए जी बी आर है इसमें फ्रैंकल तथा शॉटकी दोनों दोष होते हैं, मतलब जो ए जी बी आर होता है इसमें शॉटकी और फ्रैंकल दोनों दोष पाए जाते हैं। तो इसे याद रखें कि जो ए जी बी आर होगा इसमें शॉटकी और फ्रैंकल दोनों दोष पाए जाएंगे। अब हम अशुद्धता दोष देखेंगे। अशुद्धता दोष क्या है? यदि अल्प मात्रा में S R C L two युक्त गलित एन ए सी एल को क्रिस्टल क्रिस्टलीकृत किया जाए तो एन ए प्लस के कुछ स्थान एस आर टू प्लस द्वारा घेर लिए जाते हैं। प्रत्येक एस आर टू प्लस दो एन एन ए प्लस आयनों को प्रतिस्थापित करता है। यह एक आयन का स्थान ग्रहण करता है और दूसरा स्थान रिक्त बहता है। इस प्रकार उत्पन्न धनायन रिक्तिकाओं की संख्या एस आर टू प्लस आयनों के आयनों की संख्या के बराबर होती है। दूसरा इसी प्रकार का उदाहरण C D C L two तथा ए सी बी ए सी सी एल का ठोस विलयन है। अब आगे देखेंगे हम नॉन स्टाइक्योमेट्री दोष। अभी तो हमने स्टाइक्योमेट्री दोष देखा था और उसके प्रकार देखे थे, अब हम देखेंगे नॉन स्टाइक्योमेट्री दोष दोष। मतलब पहले हमने नॉन स्टाई मतलब स्टाइक्योमेट्री दोष देखा था, फिर हमने अशुद्धता दोष देखा, फिर अब अब जो थर्ड है इसमें जो दिया गया है वह नॉन स्टाइक्योमेट्री दोष है, तो इसको देखेंगे। अब तक वर्णित अब तक वर्णित ठोस क्रिस्टलीय पदार्थ की स्टाइक्योमेट्री को विक्षोभ नहीं करते, फिर भी अत्यधिक संख्या में नॉन स्टाइक्योमेट्री अकार्बनिक ठोस ज्ञात है, जिनमें क्रिस्टल संरचना में दोष के कारण अवयवी तत्व नॉन स्टाइक्योमेट्री अनुपात में पाए जाते हैं। ये दोष दो प्रकार के होते हैं, एक तो धातु अधिक दोष होता है और दूसरा धातु न्यूनता दोष होता है। मतलब एक जो दोष होता है वो धातु अधिक दोष दोष होता है और दूसरा जिसमें सेकंड दिया है वह धातु न्यूनता दोष होता है। हम देखेंगे धातु अधिक दोष, मतलब धातु अधिक दोष क्या है इसके बारे में अच्छे से पढ़ते हैं। रायन मतलब रासायनिक रिक्तिका के कारण धातु अधिक दोष क्षारकीय हैलाइड जैसे कि NaCl और KCl इस प्रकार का दोष दर्शाते हैं। मतलब जो धातु अधिक दोष है उसमें जो NaCl हो गया, के सी के सी सी एल हो गया, तो भी इस प्रकार के दोष दर्शाते हैं। जब NaCl के क्रिस्टल को सोडियम वाष्प के वातावरण में गर्म किया जाता है तो सोडियम परमाणु क्रिस्टल की तरह क्रिस्टल की सतह पर जम जाते हैं। Cl minus ion crystal की सतह में विस्तृत हो जाते हैं और Na परमाणु के साथ जुड़कर NaCl देते हैं। ऐसा Na plus ion बन, बनाने के लिए सोडियम परमाणु से एक इलेक्ट्रॉन के निकल जाने से होता है। निर्मुक्त इलेक्ट्रॉन विस्तृत होकर क्रिस्टल के रासायनिक स्थान को अध्यसित करते हैं। परिणामस्वरूप अब क्रिस्टल में सोडियम का अधिक होता है। अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों द्वारा भरी रासायनिक रिक्तिकाओं को एफ केंद्र कहते हैं। तो इसको याद रखें कि जो एफ केंद्र होता है, एफ केंद्र हाँ, अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों द्वारा भरी, अयुग्मित मतलब जो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं उनके द्वारा भरी रासायनिक रिक्तिकाओं को एफ केंद्र कहा जाता है। एफ केंद्र रंग केंद्र के लिए जर्मन शब्द फॉरिजन से, मतलब ये तो नहीं है, ये ये NaCl के क्रिस्टलों को पीला रंग प्रदान करते हैं। मतलब जो एफ केंद्र होते हैं यह N A C, NaCl क्रिस्टलों को पीला रंग प्रदान करते हैं। यह रंग इन क्रिस्टलों द्वारा क्रिस्टल पर पड़ने वाले प्रकाश से ऊर्जा अवशोषित कर कर उत्तेजित होने के परिणाम स्वरूप दिखता है। इसी प्रकार लिथियम का अधिक L I C L crystal को गुलाबी बनाता है। मतलब कि जो लिथियम को जो अधिक है वह लिथियम क्लोराइड क्रिस्टल को गुलाबी बनाता है और पोटेशियम का अधिक और जो पोटेशियम का अधिक है वह के सी एल क्रिस्टल को बैगनी अथवा लाइट बनाता है।
अतिरिक्त ऋणायनों की अंतरकाशी स्थलों पर उपस्थिति से धातु अधिक दोष कमरे के ताप पर जिंक ऑक्साइड सफ़ेद रंग का हो जाता है। मतलब कमरे के ताप पर जो जिंक ऑक्साइड होता है वो सफ़ेद रंग का हो, होता है। गर्म करने पर इसमें इन, इसमें से ऑक्सीजन निकलती है तथा यह पीले रंग का हो जाता है। और यदि इसको हम गर्म करें तो ये गर्म करने पर इसमें से ऑक्सीजन निकल जाती है और यह पीले रंग का पीले रंग का हो जाता है। अब क्रिस्टल में जिंक का अधिक होता है तथा इसका सूत्र Z N one plus X O बन जाता है। अधिक में उपस्थित Z N two plus ion अंतरकाशी स्थलों में और इलेक्ट्रॉन निकटवर्ती अंतरकाशी स्थलों में चले जाते हैं। अब हम धातु न्यूनता दोष देखेंगे। अभी तो हमने धातु अधिक दोष देखा, लेकिन अब हम धातु न्यूनता दोष देखेंगे। कई ऐसे भी ठोस हैं जिन्हें स्टोइकियोमेट्री संगठन में बनाना कठिन होता है एवं इनमें स्टोइकियोमेट्री अनुपात की तुलना में धातु की मात्रा कम होती है। इस प्रकार का एक विशिष्ट उदाहरण एफ ई ओ है। मतलब इसको याद रखें, याद ही रखें कि जो एफ ई ओ है इसमें धातु न्यूनता दोष होगा। यह अधिकतर F E zero point nine five zero संगठन में पाया जाता है। ये, ये जो एफ ई होता है ये, ये अधिकतर मतलब F E zero point nine five zero zero नहीं ओ उस संगठन में पाया जाता है। यह वास्तव में F E zero point nine three O में ओ से F E zero point nine six O की परास में हो सकता है। एफ ई ओ के क्रिस्टल में क्रिस्टल में से कुछ एफ ई ओ के क्रिस्टल में से कुछ एफ ई टू प्लस धनायन लुप्त हो जाते हैं और ध, और धनावेश की क्षतिपूर्ति एफ ई थ्री प्लस आयनों की आवश्यक संख्या से हो जाती है। अब हम विद्युतीय गुण मतलब विद्युतीय गुण देखेंगे। विद्युतीय गुण कौन कौन से होते हैं। ठोस विद्युत चालकता में अद्भुत विविधता दर्शाते हैं, जिनके परिमाणों का परास दस की घाते माइनस बीस से लेकर दस की घाते सात ओम इनवर्स मीटर इनवर्स तथा लगभग सत्ताईस कोटियों में फैला होता है। चालकता के आधार पर ठोसों को तीन वर्गों में वर्गीकृत किया जा सकता है। एक तो होता है चालक और दूसरा विद्युत रोधी और तीसरा अर्धचालक। चालक देखते हैं, वे ठोस जिनकी चालकता का जो परास है वह दस की घाते चार से दस की घाते सात ohm ohm inverse metre inverse के मध्य हो, वही चालक कहलाते हैं। तो इनकी परास याद रखें, जो चालकता की जो परास होती है वो दस की घाते चार से लेकर दस की घाते सात ओम इनवर्स मीटर इनवर्स के मध्य होती है, वही चालक कहलाते हैं। धातुओं की चालकता की कोटि दस की घाते सात ओम इनवर्स मीटर इनवर्स होती है और ये उत्तम चालक होती हैं। मतलब जो धातुएँ होती हैं ये उत्तम चालक होती है और इनकी जो मतलब धातुओं की जो चालकता होती है वो दस की घाते सात ओम इनवर्स मीटर इनवर्स होती है और ये उत्तम चालक होती हैं। तो इसे याद रखें कि जितनी धातु होंगी वो सभी चालक होंगी। अब विद्युत रोधी देखेंगे, विद्युत रोधी कौन है? ये वे ठोस है जिनकी चालकता बहुत ही कम, मतलब बहुत ही कम, दस की घाते माइनस बीस से दस की घाते माइनस दस ओम इनवर्स मीटर इनवर्स के मध्य होती है। तो इनकी भी इनका भी व्यास याद रखें कि इनकी जो व्यास होती है वो दस की घाते माइनस बीस से दस की घाते माइनस दस ओम इनवर्स मीटर इनवर्स होती है। अब अर्धचालक देखते हैं, अर्धचालक क्या होते हैं? ये भी ठोस होते हैं जिनकी चालकता दस की घाते माइनस सिक्स से दस की घाते चार ओम इनवर्स और मीटर इनवर्स होती है। तो इनकी भी याद ही रखें। अब हम आगे पढ़ेंगे धातुओं में विद्युत चालन, मतलब धातुओं में विद्युत का चालन कैसे होता है। धातुओं में विद्युत चालन देखेंगे। चालकों में विद्युत का चालन इलेक्ट्रॉनों तथा आयनों के गमन से होता है, मतलब द्वारा होता है। धात्विक चालन पहले संपर्क इलेक्ट्रॉन द्वारा चालन और विद्युत अपघट्य पिछले संपर्क आयनों द्वारा चालन, मतलब जो धात धात्विक जो होंगे वो इलेक्ट्रॉनों द्वारा चालन करेंगे और जो विद्युत अपघट्य होंगे वो आयनों द्वारा चालन करते हैं। तो इसमें वही आते हैं। धातु ठोस एवं गलित दोनों अवस्था में विद्युत का चालन करती है, मतलब जो धातु होती है वो ठोस एवं गलित दोनों अवस्था में विद्युत का चालन करती है। धातुओं की चालकता प्रति परमाणु संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर निर्भर करती है, मतलब जो धातुओं की जो चालकता होती है वो प्रति परमाणु संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर निर्भर करती है। तो इसे भी याद रख सकते हैं। मतलब जो हाँ धातुओं की चालकता प्रति परमाणु संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर निर्भर करती है। धातु परमाणु के परमाणविक कक्षकों से आणविक कक्षक बनते हैं, मतलब धातु के परमाणु के परमाणविक कक्ष से ही आणविक कक्ष बनते हैं, जिनकी ऊर्जा इतनी पास पास होती है कि ये बैंड बना लेते हैं। यदि यह बैंड आंशिक रूप से भरा हो अथवा यह एक उच्च ऊर्जा वाले रिक्त चालकता बैंड के साथ अतिव्यापन करता हो तो विद्युत क्षेत्र में इलेक्ट्रॉन आसानी से प्रभावित हो सकते हैं, जिससे जिससे धातु चालकता दर्शाती है। यदि पूरित संयोजक बैंड एवं आगामी उच्च रिक्त बैंड के मध्य अंतराल अधिक होता है तो इलेक्ट्रॉन उसमें नहीं लांघ सकते और ऐसे पदार्थों की चालकता बहुत कम होती है तथा यह एक विद्युत रोधी के समान व्यवहार करते हैं।
अर्धचालकों में विद्युत चालन, मतलब जो अर्धचालक होते हैं उसमें विद्युत चालन कैसे होता है। अर्धचालकों में संयोजक बैंड एवं चालन बैंड के मध्य अंतराल कम होता है। मतलब जो अर्धचालक होते हैं उनमें संयोजक बैंड एवं चालन बैंड के मध्य अंतराल कम होता है, अतः कुछ इलेक्ट्रॉन चालक बैंड में लांघ सकते हैं और अल्प चालकता दिखा सकते हैं। ताप बढ़ने के साथ अर्धचालकों में विद्युत चालकता बढ़ती है क्योंकि अधिक संख्या में इलेक्ट्रॉन चालक बैंड में जा सकते हैं। सिलिकॉन एवं जर्मेनियम जैसे पदार्थ इस प्रकार का व्यवहार प्रदर्शित करते हैं तथा इन्हें नेज अर्धचालक कहते हैं। तो इसको याद रखें, जो सिलिकॉन होता है और जो जर्मेनियम होता है ये ये नेज अर्धचालक होता है, नेज अर्धचालक सिलिकॉन और जर्मेनियम। इन नेज अर्धचालकों की चालकता व्यवहारिक उपयोग के लिए बहुत ही कम होती है। मतलब इन नेज अर्धचालकों की चालकता व्यवहारिक उपयोग के लिए बहुत ही कम होती है। उचित अशुद्धि को उपयुक्त मात्रा में मिलाने से इनकी चालकता बढ़ जाती है। इस विधि को अपमिश्रण कहते हैं। अपमिश्रण उस अशुद्धि द्वारा किया जा सकता है जो नेज अर्धचालक सिलिकॉन अथवा जर्मेनियम की तुलना में इलेक्ट्रॉन धनी अथवा इलेक्ट्रॉन या इलेक्ट्रॉन न्यून हो। ऐसी अशुद्धियों से उनमें इलेक्ट्रॉनीय दोष उत्पन्न हो जाता है। अब हम इलेक्ट्रॉन धनी धनी अशुद्धियाँ देखेंगे। इलेक्ट्रॉन धनी अशुद्धियाँ क्या हैं? सिलिकॉन और जर्मेनियम आवर्त सारणी के चौदहवें वर्ग से संबंधित है और प्रत्येक में चार संयोजक इलेक्ट्रॉन हैं। क्रिस्टलों में इनका प्रत्येक परमाणु अपने निकट से परमाणु के साथ चार सहसंयोजक बंध बनाता है। जब पंद्रहवें वर्ग के तत्व जैसे फास्फोरस अथवा एस मतलब आर्सेनिक, जिनमें पांच संयोजक इलेक्ट्रॉन होते हैं, को अपमिश्रित किया जाता है। यह तो यह सिलिकॉन अथवा जर्मेनियम के क्रिस्टल में कुछ जालक स्थलों में आ जाते हैं। पांच में से चार इलेक्ट्रॉनों का उपयोग चार सन्निकट सिलिकॉन परमाणुओं के साथ चार सहसंयोजक बंध बनाने में होता है। पांचवा अतिरिक्त इलेक्ट्रॉन विस्थानित हो जाता है। यह विस्थानित इलेक्ट्रॉन अपमिश्रण सिलिकॉन अथवा जर्मेनियम की चालकता में वृद्धि करते हैं। यहाँ चालकता में वृद्धि ऋणावेशित इलेक्ट्रॉन के कारण होती है। अतः इलेक्ट्रॉन धनी अशुद्धि से अपमिश्रण सिलिकॉन को एन प्रकार का अर्धचालक कहा जाता है। अतः इलेक्ट्रॉन धनी अशुद्धि से अपमिश्रित सिलिकॉन को एन प्रकार का अर्धचालक कहा जाता है। तो इसे तो याद रखें कि इलेक्ट्रॉन धनी अशुद्धि से अपमिश्रित सिलिकॉन को एन प्रकार का अर्धचालक कहा जाता है। अब हम इलेक्ट्रॉन न्यून अशुद्धियाँ देखेंगे। इलेक्ट्रॉन न्यून अशुद्धियाँ क्या हैं?
सिलिकॉन अथवा जर्मेनियम को वर्ग तेरह के तत्वों जैसे कि बोरोन, एल, एल्यूमिनियम अथवा गैलीलियम के साथ भी अपमिश्रित किया जा सकता है, जिनमें केवल तीन संयोजक इलेक्ट्रॉन होते हैं। वह स्थान जहां चौथा इलेक्ट्रॉन नहीं होता है इलेक्ट्रॉन रिक्ति या इलेक्ट्रॉन छिद्र कहलाता है। मतलब वह स्थान जहां चौथा इलेक्ट्रॉन नहीं होता है वह इलेक्ट्रॉन रिक्ति या इलेक्ट्रॉन छिद्र कहलाता है। निकटवर्ती परमाणु से इलेक्ट्रॉन आकर इलेक्ट्रॉन छिद्र को भर सकता है, परंतु ऐसा करने पर वह अपने मूल स्थान पर इलेक्ट्रॉन छिद्र छोड़ जाता है। यदि ऐसा हो तो यह प्रतीत होगा जैसे जैसे कि इलेक्ट्रॉन छिद्र जिस इलेक्ट्रॉन द्वारा भरा गया है उसके विपरीत दिशा में चल रहा है। विद्युत क्षेत्र के प्रभाव में इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन छिद्रों में से धनावेशित प्लेट की ओर चलेंगे, परंतु ऐसा प्रतीत होगा जैसे इलेक्ट्रॉन छिद्र ऋणा इलेक्ट्रॉन छिद्र धनावेशित हैं और ऋणावेशित प्लेट की ओर चल रहे हैं। इस प्रकार के अर्धचालकों को पी प्रकार के अर्धचालक कहते हैं। मतलब इस प्रकार के जो अर्धचालक होते हैं वो पी प्रकार के अर्धचालक होते हैं। एन और पी प्रकार के अर्धचालकों के अनुप्रयोग। अब हम देखेंगे एन और पी प्रकार के अर्धचालकों के अनुप्रयोग कौन कौन से हैं। एन प्रकार और पी प्रकार के अर्धचालकों के विभिन्न संयोजनों को इलेक्ट्रॉनिक अवयव बनाने में उपयोग किया जाता है। डायोड एन प्रकार और पी प्रकार के अर्धचालकों का एक संयोजन है और परिशोधक के रूप में उपयोग किया जाता है। ट्रांजिस्टर एक प्रकार के अर्धचालक, एक अर्धचालक की परत को अन्य प्रकार के अर्धचालक की दो परतों के मध्य अंतर्द्रवण करके बनाए जाते हैं। मतलब जो ट्रांजिस्टर होते हैं वे एक प्रकार के अर्धचालक की परत को अन्य प्रकार के अर्धचालक की दो परतों के मध्य अंतर्रविन अंतर्द्रवण करके बनाए जाते हैं। एन पी एन और पी एन पी प्रकार के ट्रांजिस्टरों को रेडियो अथवा श्राव्य संकेतों के पहचान और प्रवर्धन में उपयोग किया जाता है। सौर सेल एक दक्ष फोटो डायोड है जिसका उपयोग प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने के लिए किया जाता है। मतलब जो सौर सेल है वो एक प्रकार का फोटो डायोड है जिसका उपयोग प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने के लिए किया जाता है। जर्मेनियम तथा सिलिकॉन वर्ग चौदह के तत्व हैं, अतः इनकी अभिलाक्षणिक संयोजकता चार है तथा चार बंध बनते हैं, जैसे हीरे में। तो इसे याद रखें कि जो हीरा होता है उसमें चार बंध बनते हैं। वर्ग तेरह एवं पंद्रह अथवा वर्ग बारह तथा सोलह के तत्वों के सम्मिश्रण से अनेक प्रकार के ठोस पदार्थ बनाए गए हैं, जिनकी औसत संयोजकता जे ई या मतलब जर्मेनियम या सिलिकॉन के समान चार है। इनमें से वर्ग तेरह से पंद्रह के विशिष्ट यौगिक I N S V A L नहीं मतलब।
ए एल पी तथा जी ए ए एस हैं। गैलियम आर्सेनाइड अर्धचालक त्वरित प्रतिसंवेदी होते हैं। इन्होंने अर्ध अर्धचालक युक्तियों के निर्माण में क्रांतिकारी हलचल ला दी है। Zinc sulphide, cadmium sulphide, cadmium cell पता नहीं क्या होता है तथा ओ एच जी टी ई वर्ग ये बारह से सोलह के युगकों के उदाहरण हैं। इन युगकों में बंध पूर्णतः सहसंयोजक नहीं होते तथा इनके आयनिक गुण इनमें उपस्थित दोनों तत्वों की विद्युत ऋणात्मकता पर निर्भर करती हैं। यह जानना बहुत रोचक होगा कि संक्रमण धातु ऑक्साइडों के वैद्युत गुणों में बहुत अधिक अंतर होता है। T I O, C R O two तथा आर ई ओ थ्री धातु के समान व्यवहार करते हैं। चालकता में तथा दिखने में R E O three copper धातु की तरह प्रतीत होता है। कुछ अन्य ऑक्साइड जैसे V O, V O two और वी ओ थ्री तथा टी आई ओ थ्री के धात्विक एवं रोधी गुण ताप पर निर्भर करते हैं। अब हम चुंबकीय गुण देखेंगे। चुंबकीय गुण क्या है? सभी पदार्थों के साथ कुछ चुंबकीय गुण संबंधित होते हैं। इन गुणों की उत्पत्ति इलेक्ट्रॉनों के कारण होती है। मतलब इनकी जो उत्पत्ति होती है वह इलेक्ट्रॉनों के कारण होती है। एक परमाणु में प्रत्येक इलेक्ट्रॉन एक सूक्ष्म चुंबक की तरह व्यवहार करता है। मतलब एक परमाणु में प्रत्येक इलेक्ट्रॉन एक सूक्ष्म चुंबक की तरह व्यवहार करता है। उसका चुंबकीय आघूर्ण दो प्रकार की गतियों से उत्पन्न होता है। उसकी ना, नाभिक के चारों ओर कक्षक गति अथवा उसका अपने अक्ष पर चारों ओर चक्रण। इलेक्ट्रॉन एक आवेशित कण होने के कारण एवं इस प्रकार की गतियों के कारण एक छोटे विद्युत परिपथ के रूप में समझा जा सकता है, जिसमें चुंबकीय आघूर्ण पाया जाता है। इस प्रकार प्रत्येक इलेक्ट्रॉन के साथ स्थायी चक्रण और कक्षक चुंबकीय आघूर्ण संयुक्त रहता है। इस चुंबकीय आघूर्ण का परिमाण बहुत कम होता है। इसे मापे जाने वाली इकाई को बोर मैग्नेटॉन कहा जाता है। मतलब जो इसे जरूर याद रखें कि जो मतलब जो चुंबकीय आघूर्ण होता है इसका परिणाम बहुत कम होता है, लेकिन जो चुंबकीय आघूर्ण होता है उसे मापने के लिए बोर मैग्नेटॉन मतलब उसे मापने वाली जो इकाई होती है उसे बोर मैग्नेटॉन कहा जाता है। और यह nine point two seven into ten to power minus twenty four ampere metre square के बराबर होती है। तो इसे याद रखें। पदार्थों को उनके चुंबकीय गुणों के आधार पर पांच संवर्गों में वर्गीकृत किया जा सकता है: अनुचुंबकीय, प्रतिचुंबकीय, लोहे चुंबकीय, प्रतिलोह चुंबकीय और फेरी चुंबकीय। तो पहले जो है वो हम अनुचुंबकीय देखेंगे। अनुचुंबकीय कौन कौन से हैं?
इनके पास उदाहरण याद करनी है। अनुचुंबकीय पदार्थ चुंबकीय क्षेत्र की ओर दुर्बल रूप से आकर्षित होते हैं, मतलब ये जो अनुचुंबकीय पदार्थ होंगे वो चुंबकीय क्षेत्र की ओर दुर्बल रूप से आकर्षित होते हैं। ये चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में ही चुंबकित हो, हो, हो जाते हैं। ये चुंबकीय क्षेत्र की अनुपस्थिति में अपना चुंबकत्व खो देते हैं, मतलब यदि ये चुंबकीय क्षेत्र की अनुपस्थिति हो तो ये अपना चुंबकत्व खो देते हैं। अनुचुंबकीय, अनुचुंबकत्व का कारण एक अथवा अधिक अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की उपस्थिति है। तो समझ लो कि जिन आ, मतलब जिस भी तत्व या यौगिक में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होंगे तो उसमें आ, उसमें अनुचुंबकीय पदार्थ होंगे जो कि चुंबकीय क्षेत्र की ओर आकर्षित होते हैं। जैसे कि ओ टू रे ओ टू हो गया, सी you two plus हो गया, एफ ई थ्री प्लस हो गया, सी आर थ्री प्लस हो गया। तो जिनमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होंगे वो अनुचुंबकीय होंगे। हम प्रतिचुंबकीय देखेंगे। प्रतिचुंबकीय पदार्थ चुंबकीय क्षेत्र से दुर्बल रूप से प्रतिकर्षित होते हैं, मतलब ये भी दुर्बल रूप से, ये मतलब अनुचुंबकीय जो पदार्थ थे वो दुर्बल रूप से आकर्षित होते थे, लेकिन ये दुर्बल रूप से प्रतिकर्षित होते हैं। जल, सोडियम क्लोराइड और ये देखिए बेंजीन है। तो ये इसमें जो इसमें तीन ही उदाहरण दिए गए हैं, H two O, N A C L और सी सिक्स एच सिक्स। ये प्रतिचुंबकीय के उदाहरण हैं। ये चुंबकीय क्षेत्र की विपरीत दिशा में दुर्बल रूप से चुंबकित होते हैं। प्रतिचुंबकत्व उन पदार्थों द्वारा दर्शाया जाता है जिनमें सभी इलेक्ट्रॉन युग्मित हों, मतलब प्रतिचुंबकीय पदार्थ वही होते हैं जिनमें सभी जो इलेक्ट्रॉन होते हैं, तत्व के जितने भी इलेक्ट्रॉन होते हैं वह युग्मित हो और इनमें कोई अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं हो। इलेक्ट्रॉनों का युग्मन होना उनमें चुंबकीय आघूर्ण को आपस में निरस्त कर देता है और ये चुंबकीय गुण नहीं दर्शाते। तो इसे भी याद कर रखना कि जो प्रतिचुंबकीय पदार्थ होती हैं ये चुंबकीय गुण नहीं दर्शाते। अब हम देखेंगे लोहे चुंबकीय, तो कुछ पदार्थ जैसे कि लोहा हो गया, कोबाल्ट हो गया, निकल हो गया, गैडोलिनियम हो गया, सी आर ओ टू हो गया, ये उदाहरण हैं क्योंकि ये बहुत प्रबलता से चुंबकीय क्षेत्र की ओर आकर्षित होंगे। मतलब जितने भी लोहे पदार्थ होंगे ये सभी चुंबकीय क्षेत्र की ओर आकर्षित होंगे। ऐसे पदार्थ को लोहे चुंबकीय पदार्थ कहा जाता है। प्रबल आकर्ष आकर्षणों के अतिरिक्त ये स्थायी रूप से चुंबकित किए जा सकते हैं। ठोस अवस्था में लोहे चुंबकीय पदार्थों के धातु आयन छोटे खंडों में एक साथ समूहित हो जाते हैं। इन्हें डोमेन डोमेन कहा जाता है। ये देखो डोमेन क्या होता है, मतलब ठोस अवस्था में लोहे चुंबकीय पदार्थों के धातु आयन छोटे खंडों में एक साथ, मतलब जो छोटे छोटे जो उनके खंड होते हैं वो एक साथ क्या होती है, समूहित, मतलब एक समूह में हो जाती हैं जिसे डोमेन कहा जाता है।
जिसे डोमेन कहा जाता है। इस प्रकार प्रत्येक डोमेन एक छोटे चुंबक की तरह कार्य करता है, मतलब प्रत्येक जो डोमेन होता है एक छोटे चुंबक की तरह व्यवहार करता है। लोहे चुंबकीय पदार्थ के अचुंबकीय टुकड़े में डोमेन अनियमित रूप से अभिविन्यासित होते हैं और उनका चुंबकीय आघूर्ण निरस्त हो जाता है। पदार्थ को चुंबकीय क्षेत्र में रखने पर सभी डोमेन चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में अभिविन्यासित हो जाते हैं और प्रबल चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न होता है। चुंबकीय क्षेत्र को हटा लेने पर भी डोमेन का क्रम बना रह बना रहता है और लोहे चुंबकीय पदार्थ स्थायी चुंबक बन जाता है। अब हम प्रति चुंब चुंबकीय पदार्थ देखेंगे। प्रति चुंबकीय पदार्थ कौन से होते हैं? प्रति चुंबकीय मतलब प्रति प्रति लोहे चुंबकत्व प्रदर्शित करने वाले पदार्थ, जैसे कि इसमें M N O M N O में डोमेन संरचना लोहे चुंबकीय पदार्थ के सदृश होती है, परंतु उनमें डोमेन एक दूसरे के विपरीत अभिविन्यासित होती हैं तथा एक दूसरे के चुंबकीय आघूर्ण को निरस्त कर देती हैं। तो इसका तो एक ही उदाहरण दिया गया है एम एन ओ, तो ये प्रति लोहे चुंबकत्व, तो इसे एक ही याद रखेंगे, इसमें एक ही दिया है। अब फेरी चुंबकत्व हम देखेंगे। फेरी चुंबकत्व कहते हैं जब पदार्थ में डोमेनों के चुंबकीय आघूर्णों का संरेखण समांतर एवं प्रति समांतर दिशाओं में असमान होता है, तब पदार्थ जो होता है वह वह फेरी चुंबकत्व होता है। ये लोहे चुंबकत्व की तुलना में चुंबकीय क्षेत्र द्वारा दुर्बल रूप से आकर्षित होते हैं, मतलब ये लोहे चुंबकत्व की तुलना में चुंबकीय क्षेत्र द्वारा दुर्बल रूप से आकर्षित होते हैं। F E three O three मतलब जो मैग्नेटाइट होता है, मैग्नेटाइट फेराइट, तो इसकी ये उदाहरण है। और ये पदार्थ भी गर्म करने पर फेरी चुंबकत्व खो देते हैं और अनुचुंबकीय बन जाते हैं। तो ये chapter तो कंप्लीट हो गया है, लेकिन इसका जो सारांश दिया गया है यहीं दिया गया होगा, ये सारांश है, इसे आप लोग पढ़ लेना, बहुत अच्छा सारांश है। तो इसका पूरा सारांश पढ़ लेना, ये chapter कंप्लीट हो गया है।